पाकिस्तान की कलब एसे कप वार्मप मुकाबले में आया रोहित सरमा और उनके साथ विराट कोहली का तुफान टीम इंडिया ने जीता रोमान चक मुकाबला नमस्कार दोस्तू स्वागता आपका एक बार फिर हमारे चैनल में पारत और पाकिस्तान की बीच एसे कप 2023 से पहले एक 22 संदार वार्मप मुकाबला खेला गया चाहां पर पारती टीम ने संदार परफॉमेंस करते वे इस मुकाबले में पाकिस्तान को सिकस्त दे दी है तो दोस्तों हम आपको इस रॉमान चक मुकाबले का पूरा हाइलाइट बताएंगे लेकिन दोस्तों उससे पहले आप भी पाकिस्तान के उपर टीम ने की संदार जीत को देख कर खुसें तो इस वेड़ों को लाइक जरूर करें और साथी साथ अब इतक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आएकन जरूर दबाले तो चले दोस्तों जानते हैं इस मुकाबले का पूरा हाइलाइट शुरूआज से ही तो दोस्तों सबसे पहले हम टॉस की बात करें तो सिका उचाला रोहित सर्माने और गिरा भी उनीके पक्स में रोहित ने टॉस जितकर पहले बलेबाजी के लिए आमंतरित किया पाकिस्तान की टीम को तो पाकिस्तान की टीम की तरब से पारी की सुरात करने उत्रे फकर जमान तो उनके साथ थे इमाम उलक दोनों बलेबाजू से याँ पर टीम को सांदार सुरात की उमीद थी और हुआ भी कुछ ऐसा ही और दोनों बलेबाजू ने सुरात सही संबल कर बलेबाजी करते वे कुछ बहतरी इंसोट भी लगाए दोनों की सजीवी सुरात के चलते यहां पर पाकिस्तान की टीम ने नौवे आवर में 50 रनों का आखड़ा भी छूलिया और इसके बाद भी दोनों बलेबाजू ने टीम की स्कोर को आगे बढ़ाते वे 10 और किसमाप्ति के बाद 18 रनों तक पहुँचा दिया इन दोनों बलेबाजू के बीच इसके बाद भी संदार पारनसिब जारी रही और पहले विकेट के लिए 75 रनों की पारनसिब हुई लेकिन इसके बाद टीम इंड़ा को पहली सपलता फकर जवान के रूप में मिली फकर जवान के आउट होने के बाद क्रीज पर उतरे टीम के कप्तान बाबर आजम तो बाबर आजम ने इमाम उलहक के साथ मिलकर टीम के स्कोर को आगे बढ़ाना सुरू कर दिया और दोनों बलेबाजु ने एक बार फिर भारतिय के इन बाजु के सामने सजी वी बलेबाजी की और टीम का स्कोर 18 वे ओवर में 100 रनों के पार पहुंचा दिया इस दो रन बाबर आजम के बले से कई सांदार सोट भी देखने को मिले वहीं पर इसके बाद इन दोनों बलेबाजु ने 60 के नूप पर 50 रनों की पार्टने से भी पूरी कर डाली वहीं पर इसी बीच भी दोनों बलेबाज सांदार बलेबाजी करते वे नजराए तो यह उ тебе पर सँदार बलेबाजी करते वे अपना बहतरीन अर्षतक भी पूरा कर लिया इमाम उलग ने तो उनके साथ ही आपर सादर बलेबाजी करते वे बाबर आजम ने भी अपना अर्षतक चड़ दिया अब दोनों बलेबाच उन्हें टीम के स्कोर को 150 रनों के पार पी पहुँचा दिया टीम इंडिया के लिए अब मुस्क लेंको खड़ी होती भी नजरारी थी जिस प्रकार से दोनों बलेबाच परफॉमेंस कर रहे थे लेकिन इसके बाद दोनों याँ पर भारती टीम के लिए बड़ी सबलता दिलाई इमाम उलग के रूप में इमाम उलग को पैवलेन बेजा सांदार गेनबाजी करते वे जस्परित बुमरा ने इमाम उलग सत्यसी रनों की सांदार पारी खेल कर पैवलेन लोटे तो वहीं पर इसके बाद दोस्तू बाबर आजम भी जो अची बलेबाजी कर रहे थे वो भी तैतर रनों की पारी खेल कर पैवलेन लोटे तो वहीं पर इसके बाद पाकिस्तान के लिए अंत में भी सांदार बलेबाजी रही मोहमद रिजवान की जिनोंने याँ पर नीचे बलेबाजी करते हुए कमाल की पारी खेली और आकिरी औरों में सांदार बलेबाजी करते हुए एक समय पाकिस्तान की टीम मुस्किलों में फस चुकी थी उनके स्कोर को तेजी से आगे बड़ाया सादाअप खान के साथ मिल कर और दोनों बलेबाजों ने टीम के स्कोर को बहतरीन तरीके से एक समय लग रहा था कि 250 से 270 के बीच में अटक जाए कि पाकिस्तान की टीम लेकिन ऐसा नहीं हुने दिया और आखिरी 10 ओरों में सांदार बलेबाजी करते वे 80 रन बना कर टीम का स्कोर 300 रनों तक ले जाने में काम्याब हुए और पारती टीम के सामने सांदार बलेबाजी करते वे पाकिस्तान ने 301 रनों का फिसाल स्कोर खड़ा किया पार्ती टीम के सामने अब इस मुकाबले को जीतने के लिए 302 रनो का लक्सी था वहीं पर दोस्तों इस लक्सी का पीच्चा करने उतरी टीम इंड़ा की तरफ से सुबमन गिल तो उनके साथ रोहित सरमा पारी की सुरात करने उतरे सुपमन गिल ने पारी की पहली गेन पर बैतरीन ड्राइव के जरिये चोके के साथ सुरात की तो पहले और की आखरी गेन पर भी उनके बले से एक और सांदार चोका मिडविकेट की तरफ देखने को मिला तो वहीं पर इसके बाद दूसरे आवर में रोहित सर्मा ने भी एक बैतरीन फिलिक सोट के जरिये एक बैतरीन बौंडरी के साथ अपना खाता खोला अब दोनों बले बाद शुराती पांच ओरों में टीम इंडिया को सांदार शुरात दे चुके थे क्योंकि भारती टीम 32 रन बना चुकी थी लेकिन इसके बाद रोहित सर्मा ने एक और कमाल का सोट खेलते वे गेन को बौंडरी लाइन के पार बेजा साइन सापरीदी की गेन पर उन्होंने बैतरिन सोट केला और गेन को मिडविकिट बौंडी लाइन के पार बेजा तो वहीं पर इसके बाद सुबमन गिल ने भी कमाल की बले बाजी करते वे एक और सांदार सोट केला और इस पर भी उन्होंने चौका जड़ दिया लेकिन पारी का पहला छका रोईत के बले से देखने को मिला जहाँ पर उन्होंने हारिस रॉप के गेन पर एक फुल सोट केलते वे गेन को छे रनों के लिए स्टेंड में डिपोसित किया और इस चक्के के साथ ही दोनु बले बाजू के भी सांदार पचास रनों के पाड़ने से भी पूरी हो गई तो वहीं पर इसके बाद रोईत ने एक और स्टेट सोट केलते वे गेन को पॉन्डी लाइन के पार बेजा और ये भी कमाल का चौका था तो वहीं पर इसके बाद स्पिन गेन बाजी की तरफ गई पाकिस्तान तो यहां पर भी रोईत ने आते ही एक स्टेट सोट के जरिये चौका जड़ दिया इसके बाद सुबमन गिल तो और भी आकरमक होते वे नजर आये सुबमन गिल ने एक और सांदार सोट केलते वे गेन को पॉंडिलाइन के पार बेजा दोनों बलेबाजो के भी सत्त के साज़दारी भी हो चुकीती तो साथी आंपर सांदार परफॉमेंस करते वे सुबमन गिल ने रोहित से पहले आरसा तक बना लिया कमाल की बलेबाजी रही इनकी और मातर 42 के नू पर ही 50 रनों तक पहुँच गए लेकिन इसके बाद रोहित ने भी अपना आकरमा खेल जारी रगा दोनों बलेबाजों ने कमाल का परफॉमेंस करते वे 15 और मही टीम इंडिया के स्कोर को 100 रनों के पार्क पहुँचा कर ये दर्सा दिया कि इस मुकाबले में टीम इंडिया मजबूत शुरॉत कर चुकी है क्योंकि बिगर कोई विकेट गवाएं भारती टीम के लिए 100 रनों की पार्टने सिर्फ इन दोनों बलेबाजों ने कर डाली इसी बिच दोस्तों रोईत सिर्मा ने भी सांदार परफॉमेंस करते वे 16 आवर की तीसरी गेन पर ही अपना आर्सा तक पूरा कर लिया रोईत की भी कमाल की बलेबाज रही दोनों बलेबाज अर्सा तक के बाद एक बार फिर यहांपर टीम इंडिया के स्कोर को आगे बढ़ाते वे नजराए इसके बाद दोस्तों रोईत के बले से एक और कमाल का सोट देखने को मिला और इसक बार फिर गेन को उन्होंने चार रनों के लिए बॉंटिलान के पार पैस दिया तो वहीं पर सुबमन गिल भी कहां पीछे रहने वाले थे उन्होंने 19 वे और की पहली ही गेन पर एक कमाल का सोट कहलते वे गेन को चार रनों के लिए बेजा तो वहीं पर इसी और की आखरी गेन पर भी एक और चोका उनके बल्ले से देखने को मिला वहीं पर भारती टीम का स्कोर अब 20 और की समापती के बाद 127 रन हो चुका था इसी भी सुबमन गिल ने एक और सांदार सोट कहला और फिलिक सोट के जरिये यहाँ पर चार रन बनाने में वो काम्याब हुए रोईत और अब सुबमन गिल के भी सांदार 150 रनों के पार्ट नसीप पूरी हो चुकी थी लेकिन तब ही दोस्तों एक सांदार गेन ने LBW आउट करके पेवलियन बेजा नसीम सा ने सुबमन गिल को सुबमन गिल अच्छी बले बाची कर रहे थे लेकिन इस मकाबले में तर्यसी रनों की सांदार पारी खेल कर वो पेवलियन लोटे उनके आउट होने के बाद करीज पर उतरे विराट गोली तो उन्होंने आते ही नसीम सा की गेन पर एक बैतरी इन फ्लिक्स ओट के जरे चोका लगा कर अपनी पारी का आगाज किया तो वहीं पर अब वो रोहित सरमा के साथ टीम के सकोर को आगे बढ़ाते वे नजराए इसी बिच रोहित सरमा दीरे दीरे अपने कदम सतक की तरब बढ़ा रहे थे तो वहीं पर विराट कोली भी सांदार परफॉमेंस करते वे शुरात सही आकरमक खेल दिकाना शुरू कर उन्होंने सांदार जोके जड़ते वे 25 और में टीम इंडिया के सकोर को 175 रनों तक पहुंचा दिया यानि कि टीम इंडिया पूरी तरह से इस मकाबले में अपनी पकड मजबूत कर चुकी थी तब ही दोस्तों याँपर रोहित सरमा ने एक कमाल का सोट कहलते वे गेन को 6 र σबyo ιंतार जड़ते वे सांदार जोका जड़ए लेकिन इसके बाद विराट कोली की सांदार बले बाजी ज़री रही और उन्होंने एक और सांदार चोका जड़ा अब बारती टीम का स्कोर 35 ओवर की समापती तक 210 रनों तक पहुँच गया था इसी भी दोस्तू विराट कोली ने सांदार बलेबाजी करते वे अपना आरसा तक मातर 43 केनों पर पूरा कर लिया यहां पर भी इनकी भी कमाल की बलेबाजी रही जहां पर इनके बले से 6 बैतरी चोके देखने को मिले लेकिन इन्हों ने सिंगल डबल में ज़्यादा मेनत की इसके बाद दोस्तू एक और सांदार सोट केलते वे सामने की तरफ स्टेट ड्राइव के जरिये एक बहतरी चखका यहां पर चड़ दिया सादाप खान की गेन को और गेन को 6 रनों के लिए बॉन्डिलाइन के पार पेजा इसके बाद उनके बले से इसी और की एक और सांदार गेन पर उन्होंने एक और बहतरीन सोट सामने की तरफ खिला और एक और सांदार चखका विराट के बले से देखने को मिला इसके बाद दोस्तों रोहित ने भी एक और कमाल का सोट केलते वे पुल सोट के जरिये के इनको छे रनों के लिए बॉंडिलाइन के पार पेचा और इसी बहतरीन छके के साथ ही उन्होंने अपना सतक भी पूरा कर लिया रोहित की कमाल की बलेबाजी रही जहांपर उन्होंने 111 गेनों पर अपना सतक पूरा किया कमाल की बलेबाजी करते वे इस सतक के दोरान उनके बले से चार बहतरीन छके भी देखने को मिले तो वहीं पर दोस्तों इसके बाद विराट कोली ने भी अपना रुक बदला और इक सामने एक और कमाल का सोड कहलतेवी गेन को 6 रनू के लिए इस बार लोंग उप के उपर से उन्होंने बॉंडे लाइन के बार बेजा तो वहीं पर इसके बाद दोस्तो 41 और में भी उन्होंने एक और सांदार पुल सोट कहलते वे गेन को 6 रनों के लिए बेज दिया और ये तो उनका एक और कमाल का सोट था इसके बाद अब वो भी बिल्कुल अपने सतक के नस्दिक पहुंच चुके थे तब ही उन्होंने एक और सांदार सोट कहलते वे स्टेट डाउन दे ग्राउंड गेन को 4 रनों के लिए बेजा और अपना बहतरी इन सतक मातरी गेतर गेनों पर ही पूरा कर लिया फिराट कोली क दमधार बले बाजी रही और रोहित के साथ उन्होंने भी कमाल का सतक जड़ दिया और रोहित के साथ इनकी पाड़ने से भी अब 140 रनों के पार हो चुकी थी अब टीम इंडिया को जीत के लिए सिर्फ 6 रन चाहिए थे बचे ओवे 5 ओवर में लेकिन तबी रोहित सरमा के बले से निकले वे एक कमाल के छके ने इस मुकाबले को फिनिस कर दिया और टीम इंडिया ने 9 विकेट से इस मुकाबले में बहतरीन जीत दर्ज की पाकिस्तान के खिलाब पाकिस्तान इस मुकाबले में टीम इंडिया को कहीं पर भी टकर देता हुआ नजट नहीं आया तो दोस्तु कैसे लगा आपको भारती टीम के इंडिया प्लेयरों का परपॉमेंस क्या लगता आपको टीम इंडिया पहला मुकाबला भी जीत पाएगी यह सही हमें अपने राई कमेंट में दें और इस वेड़ों को ज़्यादा से ज़्यादा से शेयर करें तन्यवाद